कि प्रत्येक व्यक्ति अपने पुत्रों को और पुत्रियों को पढ़ाए जरूर बाकी काम रह जाए तो रह जाए लेकिन शिक्षा जरूर अपने पुत्रों को दो यदि आपके पुत्र शिक्षित होंगे तो बहुत सी समस्याइं अपने आप समापत हो जाएंगे आज आपके जोन में समस्याएं असिक्षा की वज़े से भी ज़्यादा है इसलिए आप लोग का सर्वप्रतम धर्म है एक बार भले घर में खाने को रोटी न हो चलेगा एक टाइम भुखा रहे जाना लेकिन अपनी बेटियों को सिक्षित जरूर करना और दूसरी बात है बेटा बेटी में कोई भेद मत करना जिस तरह से बेटे को आप पढ़ाते हो उसी तरह से बेटियों को भी पढ़ाना क्योंकि एक सिक्षित बेटी जब वो मा बनती है तो अपने बेटी को भी सिक्षित करती है इसलिए बेटीों का सिक्षित होना बहुत जरूरी है एक बार बेटा सिक्षित हो जाए तो चलेगा लेकिन बेटी असिक्षित नहीं रहनी चाहिए क्योंकि बेटी की बहुत जुम्मिदारी होती है वो मा होती है और बालक की प्रतम गुरु मा ही हुआ करती है मा से ही वो सब्रतम शिक्षा लेता है इसलिए बेटीों का सिक्षित होना बहुत जरूरी है तो बेटा बेटियों को आप लोग सिक्षित जरूर करने